और पर्चा में जो लिख देते हैं और वो सही होता है तो हनुमान जी की कृपा है। जाने से कोई रोके ये ठीक नहीं लगता है।
जी।
ये तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन बस हम इतना जानते हैं जो धर्म का कार्य कर रहा है उसको रोकना गलत है और ऐसा किसी को नहीं करना चाहिए।
जी।
वो जा रहे हैं और अपना कथा कहने, किसी को रोकना नहीं है, बल्कि उन लोगों को तो जा कर के उनका कथा सुनना चाहिए
जी।
और अपने कल्याण का मार्ग ढूंढना चाहिए। और मार्ग यही है कि भगवान का कथा, क्योंकि हमारे पास भी अमेरिका से बहुत फ़ोन आते हैं, विदेश से बहुत फ़ोन आते हैं, और भी भक्तों का फ़ोन आता है।
जी। जी। जी।
और अमेरिका से जब हमारा कथा लाइव होता है इधर से, अमेरिका से तो बहुत लोगों की कथा लाइव सुनते हैं।
जी। जिस उम्र में हम लोग खेलते हैं, कूदते हैं, घूमते हैं, नाचते हैं, पढ़ते हैं, उस उम्र में कोई Chhoti bacchi पूरे देश में, पूरे विश्व में चर्चा का विषय बन जाए तो सोचने पे मजबूर हो जाते हैं लोग कि ऐसे कौन से ऐसे बच्ची है जो पूरे देश में Anushka Pathak के नाम से जानी जा रही है। इस देश में कथा कहने वाले लोग, साधु संत, महात्मा बहुत लोग हैं। कहा जाता है कि ये भारत ऋषि मुनियों का देश है और पुराने लोग कहते हैं कि बच्चों में ईश्वर बसते हैं, भगवान बसते हैं और माता बसती हैं। हमारे साथ Anushka Pathak जी हैं। वही Anushka Pathak जी हमारे TV samachar पे दर्शक इन्हें करोड़ों लोग देखे और खूब प्यार किए और हमें खूब फ़ोन किए। और हमारी TV samachar की टीम इस वक्त फिर एक बार इनके पास चली आई है और इनसे कुछ सवाल फिर करेंगे और आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले अनुष्का जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है TV samachar में।
सबसे पहले हम आपके दर्शकों को प्रणाम करते हैं।
जी। Anushka Pathak जी, पहली बार हम जब आपका interview लिए थे, बस ये जानना चाहते हैं कि आप कहाँ तक फेमस हो गई हैं, आपको क्या लगता
हम जितना भी हमें लोग जानते हैं, सब लोगों का प्यार, आशीर्वाद है और भगवान की कृपा है।
है? एक चीज़ हम कह रहे हैं कि हमारे चैनल पे बहुत सारे, कहीं पंजाब से, कहीं दिल्ली से, कहीं bihar से, कभी लुधियाना से, बहुत दूर दूर से फ़ोन आता है, तो कहाँ कहाँ आप जा पाती हैं? क्योंकि अब तो आपके चाहने वाले पूरे देश में, पूरे विश्व में धीरे धीरे फैलते जा रहे हैं, तो अभी कहाँ कहाँ आप जा रही हैं? क्योंकि kathavachak आप हो, बड़े kathavachak, हालांकि आप छोटी देखने में हैं, लेकिन पूरे देश में आपका वीडियो के माध्यम से आप।
देखिए, फ़ोन का तो बहुत दूर दूर से आता है, अमेरिका, विदेश, बहुत जगहों से आता है।
लेकिन हम अभी ज़्यादा तो कथा हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अब जितना भगवान चाहेंगे उतना ही होगा। अभी हम छोटे हैं, थक भी जाते हैं ज़्यादा बोलते हैं तो, इसलिए हम बहुत जगहों पर जाते हैं, लेकिन एक घंटा डेढ़ घंटा ही कथा कहते हैं।
कथा कहती हैं।
जी।
आ रहे हैं, हालांकि ये मैटर चल रहा है, हम लोग इसलिए आए हैं कि देखिए एक पूरे देश में माहौल बन गया है। जिस तरह धीरेंद्र शास्त्री हैं, जो आप जानते होंगे, वो बागेश्वर धाम के नाम से Bageshwar baba बा, बाबा जी कहा जाता है उनको, और इन दिनों खूब चर्चा में है, कुछ पहले विवादित में भी थे, और आज जो है कि तेरह तारीख को, इसी तेरह तारीख को जाने वाले हैं bihar के Patna गांधी मैदान में, और वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं, उप मुख्यमंत्री tejasvi yadav के भाई tejprataap yadav, वो कह रहे हैं कि बाबा यहाँ आपको आना है तो ये ढोंग नहीं करना होगा। वो कह रहे हैं कि पर्चा नहीं खोलना है किसी का, ये पर्चा खोलना एक तरह से देखी जाए तो ये अंधभक्ति का काम है। तो आपको क्या लगता है कि वाकई अंधभक्ति करते हैं धीरेंद्र शास्त्री पैसा कमाने के लिए सिर्फ, और उनको क्यों रोका जा रहा है bihar जाने से?
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। और पर्चा में जो लिख देते हैं और वो सही होता है तो हनुमान जी की कृपा है उनके ऊपर। जैसे लोगों का आशीर्वाद और भगवान की कृपा हमारे ऊपर है, वैसे उनके ऊपर भी हनुमान जी की कृपा है।
जी। हम्म।
और जाने से कोई रोके ये ठीक नहीं लगता है,
हम्म।
क्योंकि उन्हीं लोगों का कल्याण करने के लिए ये जा रहे हैं।
हम्म। नहीं, वहाँ के तेज प्रताप जी कह रहे हैं कि हम भी कृष्ण का, का रूप लेते हैं, हम भगवान को, देवी देवताओं को खूब मानते हैं, इतना मानते हैं कि उनको देखते हैं मंत्री होते हुए भी वो देवी देवताओं के रूप में रहते हैं। लेकिन देखी जाए तो वो क्यों रोकना चाहते हैं, उन्हों उन्हें क्यों लगता है कि ये आएंगे हम फैलाएंगे, ये आएंगे तो झूठे अंधभक्ति फैलाएंगे, क्यों लगता है?
अब ये तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन बस हम इतना जानते हैं जो धर्म का कार्य कर रहा है उसको रोकना गलत है और ऐसा किसी को नहीं करना चाहिए।
जी।
वो जा रहे हैं और अपना कथा कहने, किसी को रोकना नहीं है, बल्कि उन लोगों को तो जा कर के उनका कथा सुनना चाहिए
जी।
और अपने कल्याण का मार्ग ढूंढना चाहिए। और मार्ग यही है कि भगवान का कथा और उस इसीलिए वो जा रहे हैं और उनको रोकने के लिए वो कह रहे हैं, तो ऐसा कदापि नहीं होना चाहिए।
थोड़ा सा एक सब्जेक्ट और ले लेते हैं। कहा जाता है कि जो विदेशी देश हैं, जो अ, अमेरिका देश है, वहाँ भगवान देवी देवताओं को लोग कम मानते हैं, लेकिन वहाँ ज़्यादा पैसा है, वहाँ ज़्यादा विकास है, वहाँ आधुनिक चीज़ें हैं, एक से एक बढ़ के हथियार है, हर चीज़ है वहाँ। वहाँ लोग नहीं भी मानते हैं फिर भी जीते हैं। तो आप क्या कुछ कहना चाहेंगी वहाँ के देशों के और यहाँ में क्यों अंतर लगता है? क्यों लगता है कि भगवान को मानेंगे, कथा सुनेंगे तो ही हमारा कल्याण हो सकता है? वो लोग तो कहते हैं हम भगवान को नहीं मानते हैं, कथा नहीं सुनते हैं, फिर भी वो लोग जीते हैं।
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि हमारे पास भी अमेरिका से बहुत फ़ोन आते हैं, विदेश से बहुत फ़ोन आते हैं, और भी भक्तों का फ़ोन आता है।
जी।
और अमेरिका से जब हमारा कथा लाइव होता है इधर से, अमेरिका से तो बहुत लोगों की कथा लाइव सुनते हैं,
हम्म।
तो अभी भी बहुत भक्त हैं।
हम्म।
कुछ ऐसे लोग हैं जो धर्म पर जो है विवाद खड़ा कर देते हैं, ऐसे कुछ ही लोग हैं।
हम्म।
और अगर भगवान को नहीं माना जाता तो ये दुनिया नहीं होती, क्योंकि भगवान चाहे एक मिनट नहीं लगेगा ये दुनिया प्रलयकालीन समुद्र में डूब जाएगी।
जी। अभी अ, आपके पिताजी से जब आपके पिताजी को फ़ोन किए, लास्ट बातें अब जाते जाते होगा कि वो कह रहे हैं कि अब हम लोग मिलेंगे। चैनल के इस समय सुप्रसिद्ध चल रहे हैं अनिरुद्धाचार्य जी, वो उनसे क्या कुछ जानने की की और क्या ऐसा था उनके पास जो आप चाहेंगी कि मैं भी वो जान जाऊं, मैं भी वो सीख जाऊं कि मेरे भी फैन जैसे उनके करोड़ों हैं वैसे आपके भी हो जाएं। हालांकि फैन आपके भी हैं करोड़ों लाखों, लेकिन क्या उनकी खासियत है जो आपके?
देखिए, हमको कुछ नहीं चाहिए, बस सबका आशीर्वाद चाहिए। तो हम उनका आशीर्वाद लेने गए थे, उनसे मिलने गए थे, और उनको हम हमने बांसुरी खरीदा था तो उनको हमने बांसुरी दिया, उन्होंने भी बहुत हमें प्यार दिया, बहुत आशीर्वाद दिया, बहुत प्रसन्न हुए।
जी। जी। उनकी कथा से और क्या कुछ सीख मिलता है? जैसे आप तो खुद ही kathavachak हैं, आपके पास अ, इतना ज्ञान है कि आज तक किसी बच्ची को इतना ज्ञान नहीं है।
कि जो भी लोग कथा कहते हैं सब भगवान का ही कथा है, और उससे क्या सीखना है, बस उसे सुन करके हृदय में उतारे तो उससे लोगों का कल्याण होगा, हमारा भी होगा, आपका भी होगा।
जी।
पूरे दुनिया का, पूरे विश्व का इस कथा के द्वारा ही कल्याण होगा।
जी।
जी।
एक चीज़ और जाते जाते बता दीजिए कि आपके चैनल का नाम क्या है, क्योंकि आपसे लोग जुड़ना चाहते हैं। आपको ये है कि न्यूज़ तो आपका वायरल होता है, तमाम रिपोर्टर आप तमाम देखे, लेकिन आपको देखने के लिए कैसे लोग लाइव देखें आपको, कब कथा कहती हैं, कौन सा टाइम है, कौन सा लाइव होती हैं, यूट्यूब पर कब लाइव होती हैं, फेसबुक पर कब लाइव होती हैं, ये थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, हमारे चैनल का नाम Anushka Pathak जी है और उस पर जिसको भी हमारा कथा सुनना है सुन सकते हैं, देख सकते हैं।
जी।
जी।
जी।